विल्कम टू खान ओफिशेल आट ये क्लास थ्री है तो से पर हम लीफ कलर करेंगे जिसके लिए मैंने दो कलर यूज किया है सैप ग्रीन कलर और यलो कलर वन साइड हम यलो कलर लगाएंगे और वन साइड साइप ग्रीन कलर उसी प्रॉसेस से हम दूसरी लीफ भी कर लेंगे अगर आप हमारे चैनल पर नहीं है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें मैंने और भी क्लासेस डाली है और आगे भी मैं डालती रहूंगी अगर आप बिगनर्स हैं तो आप मेरी क्लास वन टू भी देखें क्योंकि उसमें बहुत सी मैंने ऐसी बाते बताई हैं जो पेंटिंग के लिए बहुत जरूरी है जब भी आप पेंटिंग करना इस्टार्ट करें तो आप सबसे पहले ग्रीन वाला पोश्चन पूरा करें क्योंकि जब आप ग्रीन वाला पोश्चन पूरा कर लेंगे तो हमें पता चल जाएगा ना कि हमें इतनी डारेक्षन में इतनी जगह में यह कलर फिल करना है क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि हम समझ नहीं पाते हैं ग्रीन की जगह रेड और रेड की जगह ग्रीन लगा देते हैं फ्लावर करने के लिए मैंने दो कलर लिया है ब्लेक और रेड़ सबसे पहले हम कली करेंगे बहुत आसान है मुश्किल नहीं है कली को हम ऐसे ही रेड़ कलर से पूरा उसको कलर कर देंगे हम दूसरी कली भी ऐसी ही करेंगे फ्लावर को भी हम नार्मली रेड़ कलर से पुरा कलर कर देंगे और आप कलर करते वक्त यह ख्याल करें कि आपकी लाइन क्रॉस ना हो जैसे जो पेटल है उसके बाहर कलर न लगे वरना हमारी पेंटिंग अच्छी नहीं लगेगी फ्रेश नहीं लगेगी उसके बाद हम ब्लेक कलर लेंगे और शेट करेंगे प्रेशर के साथ हाथ एकदम हलका सा रखेंगे अपने ब्रश को थोड़ा प्रेशर के साथ पकड़ेंगे और हलकी हलकी हाथों से शेट दे देंगे अगर आपको ऐसा लगे कि आपका कलर सूखा है तो आप उसमें मीडियम मिला लें किनकि जब आपका कलर थोड़ा पतला रहा रहेगा तो शेट अच्छा होता है यह हमारी पेंटिंग कंप्लीट हो गई है देखें कितने खुब्सूरत लग रही है अब जरूर ट्राइब करिएगा किन् gewoon किन्या के देखें पैटने कि एansब